इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके सैमसंग के किसी भी फ़ोन में बैटरी बहुत जल्दी उतर जाती है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करें। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है, मेरे एक एक स्टेप को फॉलो कीजिए, ठीक है, और स्क्रॉल कर लीजिए। यहाँ पर आपको डिवाइस केयर पे आना है और यहाँ आप देख पाएंगे बैटरी का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर लें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ऐप पावर मैनेजमेंट में जाना है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा put unused app to sleep. तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है put app to sleep when they haven't been used for a while. अगर आपके फ़ोन में बहुत सी ऐसी एप्लीकेशन होती है आप जिसे महीनों हफ्तों तक यूज़ करते नहीं हैं, बट होता क्या है वो आपके बैकग्राउंड में रन होती रहती है, जिसकी वजह से आपकी बैटरी बहुत जल्दी उतर जाती है। तो आपको इस ऑप्शन को इस तरीके से इनेबल रखना है, ठीक है। इसके बाद बैक आइए और पावर मोड में आइए। मेक श्योर करें आपने हाई परफॉर्मेंस मोड तो नहीं ऑन करके रखा है, आपको इसे ऑप्टिमाइज्ड रखना है या फिर मीडियम मोड में रखना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे रेजोल्यूशन इसका कम होता है, अगर आपने हाई परफॉर्मेंस मोड में रखा होगा तो सबसे ज़्यादा डिस्प्ले से आपकी बैटरी यूज़ होती है, इसलिए आप ऑप्टिमाइज में रखें या फिर मीडियम में रखें। अगर आपको और चार्जिंग बचानी है तो आप यहाँ पर adaptive power saving mode on कर दें। इसके बाद आपकी बैटरी बहुत हद तक बचेगी।